Hello friends, welcome to my channel आज की जो वीडियो है इसमें मैं आपको steering के control के बारे बताने वाला हूँ steering हमें किस तरह से use लेना चाहिए, किस तरह से turn लेना चाहिए या फिर हम turning के समय किस तरह से हमारे steering को hold करना चाहिए इसके बारे में वीडियो करने वाला हूँ friends completely steering के बारे में इसलिए करना हूँ friends अगर हम कार को slow down करते हैं तो हमें क्या करना होता है steering का movement जो है different हो जाता है और अगर हम कार को speed में रखते हैं तो हमारा steering का movement तोणा सा different होता है यहाँ पे friends आपको completely इसके बारे में मैं वीडियो करने वाला हूँ जिसमें मैं आपको steering के बारे में यूज दिकाऊंगा अगर हम break apply करके turning लेते हैं suppose आप टरन ले रहे हैं तो हमारा steering का movement जो होगा जो speed होगी steering turn करने की speed होगी वो slow हो जाएगी और अगर हम बिना break apply किये जितनी speed में होगे तो हमारा movement जो है steering का वो और different हो जाएगा चलिए फ्रेंट्स जी वीडियो स्टार्ट करते हैं और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको request करूंगा फ्रेंट्स आपको request करूंगा वीडियो अगर पसंद आए तो पूरी देखें like जरूर करें और comment में कुछ कहना चाहते है और चैनल को अब तक आपने subscribe नहीं किया फ्रेंट्स चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें चलिए फ्रेंट्स वीडियो स्टार्ट करते हैं यहां पर अभी मैं यहां से turning आगे आप देख रहे हैं left turning है वहां पर मैं कार अपनी turn लेने वाला हूं आपको दिखाऊंगा अगर मैं brake apply करके turn लेता हूं तो मैं किस तरह से drive करूँगा यहां से यहां से movement start की है मैंने कार में movement start कर लिए अब यहां से मैं turn ले रहा हूं बीना brake apply की यह देखिए स्पीड मेरी steering के स्पीड देखिएगा यह देखिए टर्न कर लिए मैंने और यहीं चीज यहीं से सेम चीज मैं अगर brake apply करके करूंगा क्योंकि मेरे turning आपने देखा किती स्पीड में मतलब turning जो है स्पीड दी कार की मेरे को क्या है steering का movement भी थोड़ी स्पीड में करना पड़ा according to my dice कार के dice के साबसे मेरे को movement को जो है ज्यादा रखनी पड़ी स्पीड steering turn करने की स्पीड मेरे को थोड़ी सी ज्यादा रखनी पड़ी अब जो है वापी से मैं back लेके जाता हूं उसी position से आपको दिखाऊंगा यहां पर मैं जब turn लोंगा अभी आप देखिए उसी position से मैं first gear से वापी से स्टार्ट करने वाला हूं कार को यह मैंने first gear लगाया car stop कर ली completely पहले यह first gear लगाया अभी देखिए अब मैं slowly कार को अंदर के तरफ डालूंगा यह जो left turn है यह मैं second gear लगाया हूं अब मैंने कार को slow कर लिए देखिए almost break लगा लिए अब देखिए turning मेरी देखिए steering में कैसे turn ले रहा हूं मेरे को उस समय क्या है speed में turn लेना पड़ा तो steering ज्यादा जल्दी गुमाना पड़ा अभी देखिए मैंने बड़े अराम से turn लिया और फिर steering को सीधा भी देखिए बड़े slowly से किया है अगर आप पहले वाला किसी turning पे पहले जो मैंने किया था उस पे अगर आप ध्यान लेंगे तो मैंने किस तरह से speed में turn लिया क्योंकि कार की speed ज्यादा थी steering का control friends इसी लिए आपने ध्यान रखना है कि कितनी speed है आपके कार की उसके according steering control होगा या turn होगा हम यह नहीं कह सकती है थे कि यह मैंने slowly से turn लिया है और यह यहां से बटार कार को turn ले लिया है इस तरह position से आगे कार है almost हमारी इतनी ही position है जितने में दोनों कार निकलेगी तो हमने judgment लेके कार निकाल लिया है यह turning friends slowly इसलिए स्टार्टिंग में जब आप सीख रहे हो steering का control आपने बहुत ही slowly इस चीज को करना है क्योंकि slowly करेंगे अगर आप तो आपको आइडिया लगेगा कि कितनी turn हो रही है कारिये देखिए यह मैं बहुत ही slowly first year से turn ले रहा हूं बहुत ही slow मैंने turn लिया है और कित इस मतलब जैसे मेरे को turn लेने के समय स्टेरिंग का जो rotation है वो मैंने बहुत ही slow लिया है अभी आपको यहां से left turn लेका रहा है वहां पे थोड़ी सी speed में turn करके दिखाता हूं friends यहां से first gear लिया हूं मैं speed increase करूंगा second gear लिया हूं speed increase कर लिया है यह देखिए steering का movement देखिए यहां से right turn लेता हूं यह देखिए steering जैसे speed बढ़ेगी मेरे steering का movement जो है यह revolve जो कर रहा हूं मैं यह मेरी क्रीज हो जाती है speed क्योंकि मेरे को turning जो है speed में लेनी पड़ती है यह देखिए यह थोड़ा सा slow करना पड़ा मुझे क्योंकि मेरे कार को turning की radius भी देखनी जरूरी है आगे कुछ आ रहोगा तो थोड़ा सा उस्पेस लिए क्योंकि हमेशा सब्सक्राइब मेरे का मुव्मेंट जो है completely different हो गया है क्योंकि मैंने स्पीड में कार को turn लिया है तो जितनी स्पीड हम कार में रखेंगे उतना स्टेरिंग कम भूमेंगा क्योंकि स्पीड है इसलिए कार फट से घुम जा रही है है और सो जितना रखेंगे घिए जितना स्टेरिंग यह दिए कितना turn लेना पड़ा यहां यहां यही स्पीड होती मेरे कार में 20 लेकिन कि मेरे को स्पेस जादा चीए होती कम सपेस में मैं टर्न नहीं ले पाता तो फ्रेंट ये वीडियो इसलिए मैं बताना चाहँ रहा हूं कि हमें इस टेरिंग का चिनेंग के समय हमें ऐसा जरूरी नहीं है कि इतना ही टर्न करना होगा क्योंकि राइड तर्न हा रहा है हमारी स् स्पीड हमारी कार के कितनी है तो इस टेरिंग का कंट्रोल जो है Friends आपको इनीशल जो है आपको slow moving में turn लेके देखना होगा की किस तरह से आपका turn हो रहा है और उसके बाद आपने क्या practice करना ही यह देखें जोड़ी तरह सिनेखी तरह से हमें कन्ट्रोल किया है हुआरेmus होता है जिससे हमें d승 समझ में आए उसके लिए आपने स्लोवें में हीं कार को ताकि आपको अच्छे से steering का control या car की dice समझ लें फिर आप अपनी steering को अपने इसाब से आप use कर सकते हैं या steering का control अच्छी तरह से ले सकते हैं लेकिन तब तक आपने slow चलाना है जब तक आपको steering और car की dice का idea न लग जाए अब मैं friends ये चीज वीडियो थोड़ी सी extend करना हूं steering के control के बारे में थी अब तक तो अब मैं steering को hold करने की बात करूंगा steering हमें hold करना चीए usually इस position पे हमारा right hand जो है इस तरह होना चीए left hand इस तरह होना चीए तो अगर हम इस तरह से hold करते हैं तो हमें turn लेने में ये देखिए half of the way मैं अराम से steering को turn कर सकता हूं तो initially जब आप drive करना सीख रहे हैं first year second year और street चला रहे हैं तो आपका steering movement इस तरह होना चीए बहुत ज़्यादा hard नहीं पकड़े नहीं तो आपको ही uncomfort लगेगा आपके hand में भी pain आएगा 15 minutes से ज़्यादा आप steering को hold नहीं कर पाएंगे ओल्टा आपको pain बढ़ने लगेगा तो आपने steering का जो hold करना है बड़े slowly और slowly in the sense बहुत ही lightly hold करना है और उसी को practice में रखना है आप हो सकता है panic होके hard hold करने या firm करने अपने हाथ को या बहुत सक्ती से पकड़े वो चीज नहीं करें तो बैतर रहेगा आपको comfortably drive करने की habit होने लग जाएगी और अब जो है हम जै करन लेते वक्त steering इस तरह से ऐसे सीखना होगा या इस तरह से इस तरह आप करेंगे यही सही तरीका है friends अभी जैसे मैं कर रहा हूं मेरा right hand है इसे घुम जा रहा है यह अगर आप starting में सीखना चाहेंगे तो ऐसा नहीं होगा friends यह आपको बहुत समय चलाने के बाद ऐसी single hand operate बोल सकते हैं या एक ही हाथ से आप इस तरह से घुमा सकते हैं अपना steering यह चीज बाद में आएगी इनिशली यह बिल्कुल भी possible नहीं है in fact मैं recommend भी नहीं करूंगा कि आप try भी करें जब तक आप दोनों हाथ से बड़े अराम से steering को घुमा सक रहे हैं तब तक best है यह देख आपको किस तरह से steering को मूँव करना चाहिए यह देखिए अभी left turn आया तो मैं steering को इस तरह से turn कर रहा हूं यह देखिए कि starting में आपने इसी तरह से turn करना है जैसे अभी मैंने left turn में करके दिखाया friends क्योंकि आपको control समझने होंगे पहले आपको आपका steering को आपने जो आपकी डाई से कार की वो समझनी होगी हलका सा move आपने ज्यादा कर दिया अगर आपको फिर से दिखाता हूं यहां से right turn में मैं second gear में वालकी से accelerator ले लेता हूं अब क्या slow down है 20 की speed है कार हम जब turn कर रहे हैं suppose मैंने extra turn कर दिया यह देखिए यह ऐसे करते करते extra turn हो गया तो हमें straight करके वापी से turn समझना होगा अपनी कार को इस तरह से किस सरह से हम turn कर रहे हैं और अगर ज़्यादा turn हो गया तो हम straight करेंगे कार को इस तरह से हम चलाना कार को अपनी drive करें और पैनिक बिल्कुल नहीं होएं क्योंकि अगर आप पैनिक हो रहे हैं तो आप कार को और slow कर लें ब्रेक अपलाई कर लें तोड़ा से रिलाक्स हो लें यह देखिए यहां से turn ले रहा हूं मैं यह देखिए कार left hand से ही मैंने आदा से यादा इसे प्रेंड्स चलाते चलाते आपको प्रैक्टिस करने के बाद ऐसा movement आएगा इनिशली ऐसा विल्कुल भी नहीं हो पाएगा आप से तो आपको recommend करूंगा आप प्रैक्टिस करते समय दोनों हाथ का इनिशली नहीं करें और इस तरह से मैंने आपको दिखाया steering इस तरह से turn करन करना वैसे ही करें तो आपको गया है habit हो जाएगी दीरे दीरे फिर आप जब जादा चलाने लगेंगे या आपको कार कंट्रोल आने लगेगी steering की उसके बाद आप सही तरीके से steering का कंट्रोल समझ लेंगे तो अभी देखिए मैंने इस तरह से बताया आपको जो movement हमें रखन करना चीए लगार में जिस तरह से होलड दुड जबए जब भी चलाएंगे कार इंशंटी जबाद सी रहे हैं और परी कुछो मइं नहीं करना होता है क्योंकि की अजिए आप सेंगा नियुना ले sand utan व्यु़िए को पसंद आही होंगी कि सब्सक्राइब करें किस तरह से सब्सक्राइब've लेना चाहिए अगर यह वीदियोन पसंद आई हो टो लाइक करें कठो के लिए व this करें उस ड्राइ तो पुक्सक्र हो रिस्की जोन में पř 없다 सी को इता है यह बीडियो के लिए अगर आपस्टार्ट करसे हैं जैसा मैंने आपको वीडियोस में समझाया चलिये घर्ली को न ही दे जर्ट